आज हम आपके लिए अमृतसर के अंदर एक Corner New बिल्ड कोठी लेके आए हैं। काफ़ी सुंदर ये कोठी बनाई गई है। गेटेड कंपाउंड के अंदर ये कोठी है। आइए कोठी का आपको फ्रंट एलिवेशन दिखाते हैं। कोठी का फ्रंट 27 फुट है और इसकी लंबाई 22 फुट है। घर के बाहर आप देखिए, तकरीबन 30 फुट की रोड है। कॉर्नर की कोठी होने की वजह से कोठी के अंदर प्रॉपर वेंटिलेशन है। आप देखिए काफ़ी अच्छी विंडो दी गई है। गेटेड बाउंड्री वाला कंपाउंड होने की वजह से और कॉर्नर की कोठी होने की वजह से आपको PARKING का कोई भी इशू नहीं आएगा। कोठी के बाहर ही आप देखिए मेन एंट्रेंस है कॉलोनी की, उसी के अपोजिट पार्क की स्पेस भी दी गई है। काफ़ी अच्छी मेन एंट्रेंस के ऊपर ये ऑप्शन आपको मिल रहा है। आइए आपको कोठी अंदर से दिखाते हैं। कोठी में एंटर करते सबसे पहले देखिए PARKING की स्पेस दी गई है और यहीं से स्टेयर के ऊपर फर्स्ट फ्लोर के लिए जा रही है। बाहर आप देखिए नौ फुट का मेन एंट्रेंस गेट लगाया गया है, ऊपर से जाल लगा के कवर्ड किया गया है। आइए घर आपको अंदर से दिखाते हैं। घर के अंदर एंटर करते सबसे पहले देखिए आप पैसेज एरिया है। प्रॉपर फ्लोर के ऊपर देखिए विट्रीफाइड टाइल लगाई गई है, डाउन सीलिंग का काम किया गया है, कंसील लाइट लगाई गई है। आइए आपको सबसे पहले KITCHEN एरिया दिखाते हैं। KITCHEN के अंदर आप देखिए एल शेप का काउंटर लगाया गया है, पूरा वुड वर्क का काम कंप्लीट करके दिया जा रहा है। काफ़ी बड़ी विंडो रोशनी वेंटिलेशन के लिए दी गई है। प्रॉपर देखिए काउंटर के ऊपर ग्रेनाइट मार्बल लगाया गया है। काफ़ी अच्छे तरीके से इस पूरे KITCHEN को तैयार किया गया है और काफ़ी सुंदर लैमिनेट लगाया गया है। KITCHEN के बाहर की स्पेस को आप अपना डाइनिंग एरिया के तौर पे इस्तेमाल कर सकते हैं। आइए आपको बेडरूम दिखाते हैं। बेडरूम के फ्लोर के ऊपर भी विट्रीफाइड टाइल लगाई गई है। रोशनी वेंटिलेशन के लिए देखिए काफ़ी बड़ी विंडो दी गई है। सामने फ्रंट वॉल पे आप देखिए वॉलपेपर लगाया गया है, काफ़ी सुंदर डाउन सीलिंग है। बाहर आप खिड़की से बाहर का व्यू देखिए। वॉलपेपर से इस कमरा का लुक और भी काफ़ी सुंदर लग रहा है। घर के अंदर आप देखेंगे तो आठ फुट के चौखट दरवाजे लगाए गए हैं। ब्रांडेड कंपनी की वायरिंग की गई है। आइए आपको सेकंड बेडरूम दिखाते हैं। इस बेडरूम के अंदर आप देखिए डिफरेंट कलर का पेंट कलर यूज़ किया गया है। एक दीवार के ऊपर वॉलपेपर लगाया गया है, प्रॉपर डाउन सीलिंग का काम है। रोशनी वेंटिलेशन के लिए देखिए आप विंडो दी गई हैं। काफ़ी अच्छे तरीके से इस पूरे कॉर्नर घर का डिज़ाइन किया गया है, प्रॉपर रोशनी वेंटिलेशन का ध्यान रखा गया है। बड़े आराम से यहाँ पे आपका डबल बेड और अदर फर्नीचर आ जाएगा। दोनों बेडरूमों के लिए कॉमन बड़ा बाथरूम दिया गया है।
प्रॉपर देखिए वॉल फ्लोर टाइल लगाई गई है, रोशनी वेंटिलेशन के लिए रोशनदान दिया गया है। पूरी बाथरूम की फिटिंग आपको इंस्टॉल करके दी जाएगी। काफ़ी अच्छे तरीके से इस कॉर्नर घर का लेआउट बनाया गया है। हमारी दी इन्फॉर्मेशन अगर आपको अच्छी लगती है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Unlock super property bell icon को प्रेस कीजिए, लाइक एंड शेयर कीजिए। इसी तरह की अच्छी इन्फॉर्मेशन हम लोग आपके लिए लेके आते रहते हैं और इसको सब्सक्राइब कीजिए। तीन फुट ये वाइट स्टेयरकेस है, ग्रेनाइट मार्बल लगाया गया है। ममटी एरिया के अंदर आप देखिए स्टोरेज की स्पेस दी गई है। यहाँ पे आप घर का काफ़ी एक्स्ट्रा सामान यहाँ पे रख सकते हैं। ममटी पे आप देखिए बाहर लोहे का गेट लगाया गया है सेफ्टी के लिए। टेरेस एरिया देखिए, टेरेस एरिया के अंदर आप देखिए काफ़ी कवर्ड एरिया बनाया गया है और काफ़ी अच्छे तरीके से इसको डिज़ाइन किया गया है। पूरे छत के ऊपर आप देखिए वाटर प्रूफिंग करके टाइल लगाई गई है। बाहर आप देखिए लोहे की ग्रिल लगाई गई है। काफ़ी सुंदर नीट एंड क्लीन है पूरा घर है। घर के बाहर ही आप देखिए मेन एंट्रेंस गेट है और सामने ही पार्क की स्पेस दी गई है। काफ़ी अच्छी प्राइम लोकेशन पे प्रॉपर्टी है। इस कॉर्नर घर की कीमत सिर्फ 21 लाख रुपए है। अगर आप इसको देखना परचेज़ करना चाहते हैं तो आप हमारे दिए नंबर पर कांटेक्ट कीजिए। Thank you for watching my video.